राम मनोहर लोहिया फुट्बोल स्टेडियम हरिहरपूर में मुख्यमंत्री आमंत्रन फुट्बोल परतियोद्था टोर्नामेंट का फाइनल मुकावला मजियामा पंचायत और पतिला पंचायत के बीच खेला गया कांडी से धिरेंद्र विश्वकर्मा के रिपोर्ट गढ़वा जिला के कांडी पर्खंड अंतरगत राम मनोहर लोहिया फुट्बोल स्टेडियम हरिहरपूर में हो रहे मुख्यमंत्री आमंत्रन फुट्बोल परतियोगिता टोर्नामेंट में कांडी पर्खंड के 16 पंचायत खेले जिसमें फाइनल मुकाबला में मजिगावा पंचायत यव पतिला पंचायत के बीच खेला गया इस मैज में रेफरी की फुमी का तुर्गा राम ने निभाया और मैज का परखंड अध्यक्सा परभारी लक्षमन राम गुरुजी थे इस मैच का सुरुवात हरिहरपूर ओपी परभारी सौकत खान या हरिहरपूर सांसत परतिनीदी सुरिदेव सिंग ने फीता काट कर सुभारम किया दोनों पंचायत के बीच कड़ी मुकाबला खेला गया और अपने पंचायत के मान समान बचाने के लिए मजिगामा पंचायत के मुख्या पती सुभास राम ने मैच खेला लेकिन समय निर्धारी दोनों पंचायत के टीम बराबरी पर रहे बराबरी को देखते हुए कमेटी ने पुना 20 मिनट का समय खिलने के लिए दिया फिर भी दोनों टीम बराबरी पर रहे अंत में प्लांटिक शोट मारा गया जिसमें पतिला पंचायत के टीम ने एक खुल से बढ़त बनाते हुए जीत दर्च की इस कारेकरम के मुख्य अतीती के रूप में हरिहरपुर ओपी परभारी सौकत खान हरिहरपुर सांसत परतिनिधी सूरेदेव सिंग मजियामा पंचायत के उप मुख्या अरुन मिश्रा संकर परतापते उच्ची बिढालेक परधाना अध्यापक अलावदीन अन्सारी राजकिय मथ्य बिढालेक परधाना अध्यापक महोदय सहायक शिक्षक सत्य नरायन सर्मा कांडी पुर्वी सांसत परतिनिधी गुडु सिंग उर्फरिसी केश सिंग विधायक परतिनिधी मनी कांद सिंग, कांडी पर्खंड स्वय सेवक अजीत सिंग, तुर्गाराम, सितार अंसारी तता अनेक समानित लोग थे सभी मुख्या तिथी को कमिटी की और से बुक्स देकर समानित किया गया